हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग देखने वाले हैं bootstrap css के अंदर लेआउट कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड, bootstrap का सबसे कमाल के Classes जो है वो है लेआउट, जिसका यूज़ करके हम लोग हमारी पूरी वेबसाइट को रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपको मुझे Instagram पर जरूर जरूर फॉलो करना है। क्यों? क्योंकि मैं वहाँ पर software development के related some extra content post करता रहता हूँ जो आपको जरूर जरूर हेल्प करेगा। उसी तरीके से फ्रेंड, अगर आपने मेरे पहले के एपिसोड नहीं देखे, अगर आपको कोडिंग का कुछ भी आइडिया नहीं है, आपको स्टार्टिंग से software development सीखना है, आपको स्टार्टिंग से कोडिंग सीखना है, तो आपको देखना है एपिसोड वन से। तो फ्रेंड, मैंने एक फुल Playlist बना के रखी है जिसके अंदर स्टार्टिंग से आप सारे एपिसोड वन बाय वन देख सकते हो। जैसे ही html के एपिसोड खत्म हो जाएंगे उसके बाद स्टार्ट होगा css के ट्यूटोरियल। तो फ्रेंड, अगर आप ये एपिसोड देख रहे हो तो मतलब आपको css और html जरूर आता होगा, तो आप आपके फ्रेंड को सजेस्ट कर सकते हो, क्योंकि इसके अंदर मैंने एकदम स्टार्टिंग से सभी के सभी html और css के जो टॉपिक है मैंने सभी कवर किए हैं। और अगर आपको अगर html css नहीं आता है तो आपको मैं रिकमेंड करता हूँ कि आपको जो मेरे पिछले एपिसोड है html और css वो आपको ज़रूर ज़रूर देखना है। जो बेस है, जो वेबसाइट development का बेस है, तो फ्रेंड आपका जो बेसिक है वो ज़रूर ज़रूर क्लियर होना चाहिए। तो इसलिए आपको css और html के एपिसोड देखने हैं। उसके बाद आप कस्टम css और html का यूज़ करके आप खुद की पोर्टफोलियो वेबसाइट Design कर सकते हो। तो उसकी मैंने ट्यूटोरियल यहाँ पे बना के रखे हैं। अगर आपको डायरेक्ट css सीखना है तो उसके भी यहाँ पे Playlist है। आपको अगर आपकी वेबसाइट पोर्टफोलियो वेबसाइट Design करना है तो उसकी मैंने Playlist बना के रखी है, सारे एपिसोड अवेलेबल है। अगर आपको फोटोशॉप और ग्राफिक डिज़ाइनिंग में इंटरेस्ट है तो उसकी भी मैंने ट्यूटोरियल बना के रखे है। खास करके हम लोग वेबसाइट के अंदर बहुत सारी जगह पे इमेज एडिटिंग करते हैं, तो उस जगह पे हम लोग को इमेज के बहुत सारे काम पड़ती है। तो उस केस में आपको थोड़ा बहुत इमेज एडिटिंग करना होगा, ग्राफिक डिज़ाइनिंग करना होगा, तो उसके लिए भी मैंने यहाँ पे ट्यूटोरियल बना के रखे हैं। उसके बाद फ्रेंड, हम लोग software development के अंदर हम लोग खाली कोडिंग नहीं करते, हम लोग कोड मैनेज करते हैं, बड़े-बड़े प्रोजेक्ट कैसे मैनेज होते हैं, तो वो मैंने यहाँ पे प्रॉपरली सब कुछ एक्सप्लेन किया है। अगर आपको गिट और गिटहब और एक टूल आएगा तो फ्रेंड आपके जो जॉब के चांसेस है और आपके जो बड़ी-बड़ी कंपनी में आपको जॉब जाना लेना है तो वहाँ पे भी ये सब टूल अगर आपको आएगा तो आपको जॉब लेने के लिए आपको ये ज़रूर ज़रूर हेल्प करेगा। और फ्रेंड, ये एपिसोड देखने से पहले आपको मेरे जो पिछले एपिसोड है जिसके अंदर bootstrap का इंस्टॉलेशन और यूज़, उसके बाद bootstrap का ओवरव्यू, तो पिछले एपिसोड आपको जरूर जरूर देखना है, जिसके अंदर आपको पता चलेगा कि आपको bootstrap को आपके पेज के अंदर कैसे इंक्लूड करना है और कैसे यूज़ करना है। तो फ्रेंड, इस एपिसोड के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग ये जो डिव सेक्शन है इसको हम लोग जो बड़े डिवाइस है, फिर स्मॉल डिवाइस है, फिर मोबाइल डिवाइस है, उसके अंदर हम लोग कैसे इसको रिस्पॉन्सिव बनाए और डिज़ाइनफुल और एकदम अच्छे से दिखे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप अभी देख सकते हो तो ये जो डिज़ाइन है ये फिलहाल अभी लैपटॉप में कुछ इस तरीके से दिख रही है। यहाँ पे तीन सेक्शन बन रहे हैं, लेकिन इसको मैं अभी जैसे ही मोबाइल के अंदर करता हूँ, जैसे मैं पिक्सल टू चूज़ करता हूँ गूगल पिक्सल, तो उसके अंदर आप देख सकते हो तो वो एक एक पार्ट में डिवाइड हो गया। अगर मैं इसको अभी ओपन करता हूँ टैबलेट के अंदर तो वो दो दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अगर मैं फिर से इसको चूज़ करता हूँ लैपटॉप के अंदर तो वो फिर से तीन तीन पार्ट में डिवाइड हो जाता है। मतलब वो डिवाइस वाइज कैसे इसको अलग अलग पार्ट में डिवाइड करता है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है हम लोग इस एपिसोड के अंदर सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड फिर से अभी आपको क्या कर लेना है, तो bootstrap की जो वेबसाइट ओपन कर लो, डॉक सेक्शन के अंदर जाओ और उसके अंदर जाना है आपको लेआउट, और लेआउट के अंदर सबसे पहले ओपन करना है आपको ब्रेक पॉइंट। तो फ्रेंड इसके अंदर हम लोग पहले देख लेते हैं ब्रेक पॉइंट। तो एक्स्ट्रा स्मॉल जो डिवाइसेस है उसके लिए यहाँ पे क्लास कोई भी नहीं है, वो ऑटोमेटिकली मैनेज करता है। उसके बाद जो स्मॉल डिवाइस आते हैं, जैसे कि लाइक जैसे बहुत सारे डिवाइस होते हैं उनकी जो साइज होती है 576 पिक्सल से थोड़ी बड़ी होती है, वो उन लोगों ने स्मॉल डिवाइस के अंदर कंसिडर किया है। उसके बाद ऐसे डिवाइस जो मीडियम के अंदर आते हैं, मतलब जो हमारे टैबलेट होते हैं वो जनरली मीडियम साइज के अंदर आते हैं, तो उसके लिए जो क्लास का नाम है हम लोग यूज़ कर सकते हैं एम डी। उसके बाद लार्ज के लिए हम लोग लिख सकते हैं एल जी। उसके बाद एक्स्ट्रा लार्ज डिवाइस है उसके लिए हम लोग लिख सकते हैं एक्सएल। उसके बाद एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लार्ज होगा उसके लिए हम लोग लिख सकते हैं डबल एक्सएल और उसके बाद एल। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपने लास्ट एपिसोड देखा होगा तो उसके अंदर हम लोग जो मार्जिन और पैडिंग अप्लाई कर रहे थे उसके अंदर अगर हम लोग को मार्जिन अप्लाई करना है तो खाली हम लोग लिखते थे एम, अगर हम लोग को पैडिंग अप्लाई करना है तो हम लोग खाली लिखते थे पी। उसी तरीके से उन लोगों ने जो डिवाइसेस है उसके लिए इन लोगों ने अलग-अलग क्लास के नाम दे दिए। अगर स्मॉल डिवाइस होगा तो एस एम लिखो, मीडियम होगा तो एम डी लिखो, लार्ज होगा तो एल जी लिखो। तो इस तरीके से इसके अंदर Classes अवेलेबल है, तो वो हम लोग यूज़ करने वाले। और फ्रेंड उसके बाद अगर आप नेक्स्ट जाओगे तो इसके अंदर जो ग्रिड सेक्शन है वो हम लोग जनरली यूज़ करने वाले हैं। तो फ्रेंड जनरली हम लोग जो ग्रिड है, जो लेआउट के जो Classes है, तो वो स्टार्टिंग होता है कॉल से। कॉल मतलब कॉलम आप समझ सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे डिवाइस का जो भी उनने स्मॉल का क्लास जो नाम दिया है वो हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आपको एक चीज़ याद रखना है, तो हम लोग जो भी इसके अंदर कॉलम वाले Classes यूज़ करेंगे उसको आपको लिखना है हमेशा जो डिव है रो क्लास, रो क्लास के अंदर। और फिर अगर आप इसको जो कंटेनर है डिव क्लास कंटेनर, आप देख सकते हो यहाँ पे कंटेनर करके भी अलग से उन लोगों ने सेक्शन बना के रखा है। तो हम लोग अगर हमारे पेज के अंदर कोई भी एक नया सेक्शन बनाते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा इंट्रोडक्शन सेक्शन, उसके बाद यहाँ पे सर्विस सेक्शन, उसके बाद ये स्किल सेक्शन। तो हम लोग जब भी हमारे वेब पेज के अंदर कोई एक मेन सेक्शन बनाएंगे तो उसको हम लोग किसके अंदर रखते हैं हमेशा, तो डिव क्लास कंटेनर उसके अंदर ही हम लोग रखेंगे। कंटेनर के बाद आता है फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हो रो। तो हम लोग अगर हमारा जो कंटेनर है उसके अंदर हम लोग को छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करना है तो आप जैसे इस वेबसाइट के अंदर देख सकते हो यहाँ पे जो सर्विस सेक्शन है वो छोटे छोटे पार्ट में यहाँ पे डिवाइड हुआ है। तो वो छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करने के लिए आपको यूज़ करना है क्लास रो, और उसके बाद ही आपको जो भी आपके जो चाइल्ड सेक्शन है वो उसके अंदर आएंगे। किसके अंदर? रो के अंदर। तो फ्रेंड ये जो कंटेनर है जनरली ये जो यूज़ करना कंपलसरी नहीं है, लेकिन आपको जो रो क्लास है वो कंपलसरी यूज़ करना है। जब भी आप ग्रेड जो Classes है, रिस्पॉन्सिव Classes जब भी हम लोग यूज़ करेंगे तो आपको उसको रो के अंदर लिखना है। लेकिन ऐसा कंपलसरी नहीं है कि आप रो के अंदर लिखो, लेकिन अगर आपको फुल रिस्पॉन्सिव बनाना है और आपको कुछ कस्टमाइजेशन का झंझट नहीं रखना है तो उस केस में हम लोग ये स्ट्रक्चर फॉलो कर सकते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो इसके अंदर बहुत सारे Classes है। आप अभी फिर से यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपको स्मॉल डिवाइस के लिए क्लास यूज़ करना है तो कैसे लिखना है आपको, कॉल डैश एस एम करके। अगर मीडियम डिवाइस है तो col dash M D L G, large device के लिए col dash L G, XL के लिए एक्सएल, आप इस तरीके से देख सकते हो। और यहाँ पे उन लोगों ने साइज़ दिया है, तो हम लोग जैसे ही हमारा जो डिवाइस होगा उसकी साइज़ हम लोग चेंज करेंगे तो उसके हिसाब से वो ऑटोमेटिक Classes अप्लाई होना चालू हो जाता है। तो जैसे फ्रेंड मैं अभी यहाँ पे दिखाता हूँ वेबसाइट के अंदर, तो मैंने यहाँ पे चूज़ किया मोबाइल एस मतलब स्मॉल डिवाइस। तो स्मॉल डिवाइस के अंदर इसके ऊपर ऑटोमेटिकली कौन सा क्लास अप्लाई हो जाएगा, तो ये स्मॉल वाला जो क्लास है वो अप्लाई हो जाएगा। अगर हम लोग इसको टैबलेट के अंदर फिर से हम लोग टैबलेट के अंदर स्विच जैसे ही स्विच करेंगे वो क्या करेगा, ये css ऑटोमेटिकली ट्रैक करता है कि हम लोग अभी कौन से डिवाइस के अंदर है। और उसके बाद हम लोगों ने जो क्लास अप्लाई किया होता है आप यहाँ पे देख सकते हो कॉल एम डी, तो अभी इसके ऊपर कौन सा क्लास अप्लाई होना चालू हो गया है, तो एम डी। तो आप यहाँ पे देख सकते हो col dash M D dash six. तो फिर से अभी मैं जाता हूँ लैपटॉप के अंदर, तो फ्रेंड उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो उसने कौन सा क्लास अप्लाई करना चालू कर दिया, तो कॉल डैश एल जी मतलब लार्ज डिवाइस। तो फ्रेंड हम लोग जैसे ही डिवाइस चेंज करेंगे, अगर आप वेबसाइट मोबाइल के अंदर ओपन कर रहे हो तो आपके जो स्मॉल है और एक्स्ट्रा स्मॉल वाले Classes अप्लाई होंगे। अगर आप अगर टेबलेट के अंदर ओपन कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली एम डी वाला क्लास काम करना चालू कर देगा। अगर आप लैपटॉप के अंदर और फिर लार्ज डिवाइसेस के अंदर ओपन कर रहे हो तो कॉल डैश एल जी वाले Classes काम करना चालू कर देंगे। तो फ्रेंड इसके अंदर आप देख सकते हो, आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसके अंदर बहुत सारे एग्जाम्पल है। आप यहाँ पे कॉलम कॉलम करके भी यूज़ कर सकते हो, फिर यहाँ पे कॉलम एट फोर ऐसे भी यहाँ पे मतलब बहुत सारे ऑप्शन है। लेकिन इसमें से मैं एक ही ऑप्शन आपको सिखाने वाला हूँ और जो आपको समझने में भी इजी पड़ेगा और आप आपके वेबसाइट के अंदर उसको इजीली यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको कर लेना है आपका विजुअल स्टूडियो कोड ओपन और इसके अंदर अभी फ्रेंड इसके अंदर कुछ भी नहीं है, इसको हम लोग राइट क्लिक करते हैं और open with live server open कर लेते हैं। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो फिलहाल इसके अंदर हम लोगों ने कुछ भी कोड नहीं किया है तो इसलिए कुछ भी नहीं दिख रहा है। लेकिन सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है आपका डेवलपर टूल और उसके अंदर ही आपको कोडिंग करना है। तो मतलब हम लोग यहाँ से फटाफट चेक कर सकते हैं कि अगर लैपटॉप में देखना हो तो कैसे दिखेगा, आईफोन के अंदर कैसे दिखेगा, स्मॉल डिवाइसेस के अंदर कैसे दिखेगा, टैबलेट के अंदर कैसे दिखेगा। तो इसलिए हमारा क्या होता है तो हमारा जो development जो है वो फास्ट हो जाएगा, हम लोग और फटाफट भी चेक कर सकते हैं। तो इसलिए आपको ये डेवलपर टूल हमेशा यूज़ करना ही करना है जब भी आप css करोगे उस केस में। तो सबसे पहले हम लोग बना लेते हैं ड्यू और उसके अंदर फिलहाल तो हम लोग क्लास तो कुछ लिखते नहीं है और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ कि दिस इज़ ड्यू. तो फ्रेंड पिछले एपिसोड के अंदर हम लोगों ने यूटिलिटी Classes देखे थे जिसके अंदर हम लोगों ने बैकग्राउंड कलर और टेक्स्ट कलर की जो Classes थे वो देखे थे। तो मैं यहाँ पे बीजी प्राइमरी लिख देता हूँ, इसको सेव करते हैं, रन करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हो बैकग्राउंड कलर ब्लू अप्लाई हो गया है, तो इसको मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसी के साथ अभी मैं इसके अंदर दे देता हूँ पैडिंग, तो पैडिंग थ्री मैंने दे दिया। उसके बाद इसको सेव करते हैं, रन करके देखते हैं तो कुछ इस तरीके से अभी दिख रहा है। मैं फिर से इसको अभी फ़िलहाल तो टैबलेट साइज में कर देता हूँ तो आपको प्रॉपर दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी ये जो अंदर का जो टेक्स्ट है उसको हम लोग को करना है वाइट, तो उस केस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं टेक्स्ट के Classes. ठीक है फ्रेंड्स, तो ये Classes किस तरीके से काम कर रहे हैं, कैसे काम करते हैं, इसके लिए आपको मेरा जो पिछला एपिसोड है यूटिलिटी वाला एपिसोड आपको जरूर जरूर देखना है। इसलिए फ्रेंड आपको कोई भी एपिसोड इन शॉर्ट स्किप नहीं करना है, हर एक एपिसोड आपको देखना है और उसकी प्रैक्टिस ज़रूर ज़रूर करना है, क्योंकि हम लोग जो भी अभी टूल देख रहे हैं, जो भी Classes देख रहे हैं, वो हम लोग आगे के ट्यूटोरियल में वन बाय वन यूज़ करते ही है और आगे हम लोग जो वेबसाइट बनाने वाले हैं उसके अंदर भी यूज़ करेंगे। इसलिए आपको कोई भी टॉपिक स्किप नहीं करना है और आपको प्रैक्टिस तो ज़रूर ज़रूर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोगों ने कुछ इस तरीके से ड्यू बना लिया है, तो एक ड्यू हो गया। अभी हम लोग क्या करते हैं, इसको कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट कर देता हूँ मैं। तो फिलहाल अभी हमारे पास हो गए चार ड्यू। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे चार ड्यू बन गए। अभी हम लोग को अभी यहाँ पे कंडीशन ऐसा है कि हम लोग को क्या करना है, तो कुछ इस तरीके से आप अभी आप देख सकते हो कि हम लोगों ने यहाँ पे जो हमारे सेक्शन है उसको हम लोगों ने कुछ इस तरीके से डिवाइड किया है। तो जो लास्ट डिवाइस है उसके अंदर पहले तीन दिख रहे, उसके बाद तीन दिख रहे। तो हम लोग पहले एक एक जो टॉपिक है उसको पकड़ के चलते हैं। तो हम लोग को अभी हमारे जो ये जो ड्यू है उसको हम लोग को क्या करना है, तो जो लास्ट डिवाइस होगा मतलब जो लैपटॉप होगा, तो लैपटॉप के अंदर हम लोग को रखना है उसको तीन तीन तीन। उसके बाद अगर टैबलेट होगा तो उसके अंदर रखना है हम लोग को दो, और अगर स्मॉल डिवाइस होगा मतलब मोबाइल होगा तो उसके अंदर रखना है एक। तो फिलहाल फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि हम लोग लैपटॉप के अंदर हो या फिर टैबलेट के अंदर हो तो यहाँ पे वो डिवाइड नहीं हो रहा है क्योंकि अभी हम लोगों ने कुछ भी Classes अप्लाई नहीं किया है। तो यहाँ पे हम लोग फिर से इसको फिलहाल तो छः कर देते हैं, तो हम लोग तीन तीन में डिवाइड कर सकते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले अभी आपको क्या करना है, तो मैंने जैसे बोला कि हम लोग को इसको रखना है इसके अंदर, तो कंटेनर के अंदर। तो मैंने जैसे बोला कि कंटेनर जो क्लास है वो कंपलसरी नहीं है, तो आप जो रो Classes है उसके अंदर डायरेक्ट रख सकते हो, क्योंकि रो के अंदर ही फ्रेंड उस लोगों ने अप्लाई किया हुआ है तो जो फ्लेक्स, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसके अंदर उन लोगों ने फ्लेक्स टेक्निक जो है वो यूज़ किया है। अगर आपको याद होगा कि हम लोगों ने css ट्यूटोरियल के अंदर फ्लोट देखा था, तो उसी तरीके से फ्लेक्स भी है जो क्या करता है, तो वो हमारे जो कंपोनेंट है वो ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सिव और डिवाइस वाइज और उसके साइज वाइज वो एडजस्ट करता है, मतलब साइड बाय साइड रखता है। तो अब अगर आपको पूरा डिटेल में देखना है तो आपको मेरा जो css के अंदर जो फ्लोट वाला जो ट्यूटोरियल है, जो वीडियो है वो आपको देखना है तो आपको आइडिया आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड हम लोग को क्या करना है, तो आपको यूज़ करना है रिस्पॉन्सिव लेआउट Classes. तो लेआउट के लिए आपको क्या लिखना है, अभी हम लोग कोडिंग कर रहे हैं लास्ट डिवाइस के लिए। तो लास्ट डिवाइस के लिए आप लोग को क्या लिखना है, कॉल डैश एल जी। और फ्रेंड अभी आप यहाँ पे साइज क्या दोगे, तो सिंपल है, हम लोग जो कॉलम Classes है, जो लेआउट Classes है, वो हम लोग को टोटल कितना मिलता है, तो एक से लेके बारह। तो अभी हम लोग वेबसाइट के अंदर जाते हैं और इसके अंदर हम लोग डॉक्यूमेंट सेक्शन के अंदर देख सकते हैं कि हम लोग को जो टोटल जो Classes मिलते हैं वो Classes होते हैं वन टू वन से लेके ट्वेल्व तक, ठीक है फ्रेंड्स। तो हम लोग एक से लेके ट्वेल्व पार्ट में हम लोग कुल मिला के डिवाइड कर सकते हैं। तो आप जैसे ये वेबसाइट के अंदर देखो तो हम लोगों ने इसको तीन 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 पार्ट में डिवाइड किया है। आप इस तरीके से हमारा जो एक सेक्शन है उसके अंदर हम लोग बारह टोटल कॉलम रख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी सिंपल आपको क्या करना है, तो अगर आपको तीन पार्ट में डिवाइड करना है तो उस केस में आपको क्या करना है, सिंपल ट्वेल्व डिवाइड बाय फोर तो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे लिखा है col dash L G dash four, तो मतलब ट्वेल्व को हम लोगों ने फोर से डिवाइड किया तो यहाँ पे तीन कॉलम बनेंगे सिंपल। इस तरीके से आपको यूज़ करने हैं Classes. तो इसलिए मैं अभी यहाँ पे लिख रहा हूँ फोर और इसके अंदर अभी हम लोग सिंपल हमारा जो डिव है वो हम लोग इसके अंदर रख सकते हैं। तो मैंने कॉपी पेस्ट कर लिया। उसके बाद फिर से यहाँ पे बनाओ और एक डिव और उसके अंदर क्लास होगा फिर से कॉल एल जी फोर और उसके अंदर फिर से आपको ये जो डिव का कंटेंट है वो यहाँ से निकालो और इसके अंदर रख दो, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपके जितने भी आपके जो ड्यू होंगे वो आपको one by one one by one रख देना है। तो हम लोग सिंपल इसको ही कॉपी पेस्ट करके रख देते हैं कितने टाइम्स, तो छः टाइम, ये थ्री फोर फाइव सिक्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे आपको फिर से दिखाता हूँ। तो इतना जो सेक्शन है मैं फ़िलहाल यहाँ पे निकाल देता हूँ। तो फ्रेंड आपको ट्वेल्व से डिवाइड करना है सिंपल। तो अभी आप यहाँ पे देखो तो जैसे ही ये पहला ड्यू लोड होगा तो वो फोर स्पेस ले लेगा। उसके बाद ये नेक्स्ट फोर में कितना हो गया टोटल एट, उसके बाद ये नेक्स्ट फोर में टोटल हो गया ट्वेल्व। तो जो पहला जो रो है वो पूरा ऑक्यूपाई हो गया। तो सेव करते हैं, रन करके देखते हैं और आपको अभी इसको रन करना है फिलहाल लैपटॉप के अंदर। तो आप जैसे ही लैपटॉप चूज़ करोगे तो इसके अंदर आप अभी देख सकते हो तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। तो इसकी साइज है फोर, इसकी साइज है फोर, इसकी भी साइज है फोर, टोटल कितना हो गया तो ट्वेल्व हो गया। तो जैसे ही ट्वेल्व हो जाएगा इसके बाद के जो भी कंटेंट है वो कहाँ पे आएंगे, तो वो इसके नीचे आना चालू हो जाएगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ देखो, तो मैं अभी यहाँ पे एक ही डिव रखता हूँ। तो फ्रेंड अभी ये जो डिव है ये सोचो अभी ये कहाँ पे लोड होगा, क्योंकि आगे तो जगह बची नहीं है, तो ये डिव लोड होना चाहिए उसके नीचे। अभी हम लोग करते हैं सेव, रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड अभी आप यहाँ पे देख सकते हो जो फोर्थ वाला डिव था वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे नीचे आ गया। क्यों? क्योंकि bootstrap ने जो हम लोग को Classes दिए हैं उसके अंदर हम लोग टोटल ट्वेल्व ही स्पेस उसको दे सकते हैं, ट्वेल्व ही जगह हम लोग जगह उसको दे सकते हैं। जैसे ही ट्वेल्व ख़त्म हो जाएगा वो नेक्स्ट कंटेंट है वो उसके नीचे आना चालू हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिर से मैं इसको अभी कॉपी करता हूँ। कॉपी किया मैंने, फिर पेस्ट किया। तो फ्रेंड अभी ये जो फोर है मतलब ये वाला जो ड्यू है, फिर यहाँ से वो फ्रेश स्टार्ट करेगा। तो इसके हो गए फोर, फिर हम लोगों ने फिर से और एक ड्यू लिया तो यहाँ पे हो गया एट। अगर मैं फिर से यहाँ पे पेस्ट करता हूँ तो यहाँ पे हो गया कंप्लीट ट्वेल्व। तो फिलहाल मैं ये जो लास्ट वाला है इसको निकाल देता हूँ और हम लोग सेव करके देखते हैं तो आपको इफेक्ट पता चलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो ये फोर हो गया, ये फोर हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, और अभी मैं जो पेस्ट करूँगा वो कहाँ पे आना चाहिए, यहाँ पे लास्ट में। तो फ्रेंड इस तरीके से जो लेआउट Classes है, कॉलम डैश करके जो भी डिवाइस की साइज होगी वो, और उसकी जो हम लोग को स्पेस और जो भी साइज आप बोल सकते हो वो देना है वो। तो इस तरीके से हम लोग लार्ज डिवाइस के अंदर, तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा है याद रखो, मैंने यहाँ पे क्या लिखा है एल जी मतलब लार्ज, मतलब लैपटॉप जैसे जो डिवाइस है उसके अंदर वो कैसे डिवाइड करेगा, तो तीन तीन पार्ट में डिवाइड कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो तीन तीन पार्ट में कैसे डिवाइड करेगा, तो हर एक जो एक जो पूरी रो होती है, जो ऊपर की रो होती है वो टोटल वो हम लोग को प्रोवाइड करता है ट्वेल्व कॉलम, और उसमें से हम लोगों ने फोर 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 और हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है ट्वेल्व। तो ऊपर हम लोग को खाली अभी तीन ही कॉलम दिख रहा है। उसके बाद जो आगे के कंटेंट है वो नई लाइन से चालू हो जाते हैं। अगर सोचो अभी मैं यहाँ पे लिखता हूँ टू, तो वो क्या करेगा, तो इसको फोर देगा, इसको टू देगा, अभी इसको फिर से फोर देगा। लेकिन अभी भी फिर से यहाँ पे जो पहली वाले जो कॉलम है वहाँ पे अभी दो बचा हुआ है, तो आप पीछे देख सकते हो यहाँ पे जगह खाली हो जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से हम लोग को जो टोटल एक रो को ध्यान में रख के हम लोग को उसके जो साइज है वो हम लोग को डिवाइड करना है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे हर जगह पे फोर फोर लिखा हुआ है, तो उसके हिसाब से वो ट्वेल्व को लेके फिर वो डिवाइड कर देता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप कि आपको आइडिया आ गया होगा। अगर आपको तो भी आइडिया नहीं आ रहा है तो आप इस वीडियो के कमेंट में आपको आप मुझे फिर से पूछ सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड अभी हम लोगों ने क्या किया है, तो हम लोगों ने हमारे जो सेक्शन है वो हम लोगों ने डिवाइड किए। तो किस लिए हम लोगों ने डिवाइड किए, तो लार्ज डिवाइसेस के लिए। लेकिन अभी मैं जाऊँगा टैबलेट के अंदर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो तो टैबलेट के अंदर वो एक के नीचे एक, एक के नीचे एक आ गया। लेकिन हम लोग को टैबलेट के अंदर उसको दो दो सेक्शन में डिवाइड करना है। और जो स्मॉल डिवाइस है तो वो तो बाय डिफ़ॉल्ट स्मॉल डिवाइस के लिए तो एक एक कॉलम में ही कर देता है, लेकिन हम लोग को टैबलेट के लिए करना है दो दो सेक्शन के अंदर। टैबलेट के लिए मतलब मीडियम डिवाइस और मीडियम के लिए हम लोग यूज़ करते हैं एमडी। तो फ्रेंड अभी आप फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, ग्रिड सेक्शन के अंदर जाओ और उसके अंदर मीडियम के लिए हम लोग को यूज़ करना है एमडी, और उसका जो Classes है वो कैसे लिखना है, कॉल डैश एमडी करके, तो वही आपको यहाँ पे लिखना है। तो अभी हम लोग इसको करते हैं कॉपी और इसी के साथ आपको लिखना है, स्पेस करके आपको लिखना है। तो एलजी की जगह आपको सिंपल आ, उसको रिप्लेस करना है और आपको लिखना है एमडी। तो फ्रेंड अभी आप सोचो कि हम लोग के पास एक रो है, ठीक है फ्रेंड्स, मतलब अभी हम लोग जाते हैं मीडियम डिवाइस के अंदर, मतलब टैबलेट के अंदर, तो हम लोग ऑलरेडी टैबलेट के अंदर हैं। तो जो पहली रो है समझो कि इसके लिए हमारे पास बारह जगह पड़ी, मतलब बारह स्पेस पड़ी पड़ी है, ट्वेल्व स्पेस हमारे पास है। तो उसमें से हम लोग को दो दो पार्ट में डिवाइड करना है। तो मुझे इसके अंदर साइज कितना देना पड़ेगा, तो सिंपल है, मुझे इसको साइज देना पड़ेगा सिक्स, और उसके बाद जो दूसरा डिव है इसको भी मैं सिक्स दूंगा। तो जो पहली रो है उसके अंदर दो डिव रखेगा, दोनों की साइज सिक्स और सिक्स उसने रख दिया है और बाकी के नीचे आ रहे हैं। तो उसी तरीके से बाकी के जो डिव है सब जगह भी हम लोग को क्या अप्लाई कर लेना है, तो कॉलम सिक्स सिक्स सिक्स, तो कुछ इस तरीके से अभी हम लोग सेव करते हैं और जैसे ही रन करेंगे तो अभी आप देख सकते हो तो उसने दो दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो फ्रेंड ये जो रो और कॉलम का लॉजिक है एकदम सिंपल है। टोटल हमारे पास स्पेस होती है ट्वेल्व, फिर उसको ट्वेल्व को हम लोग को ध्यान में रख के रो को एक इक्वल पार्ट में हम लोग को डिवाइड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो लार्ज के अंदर हमारे पास तो बड़ी जगह होती है, इसलिए हम लोगों ने उसको फोर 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 में डिवाइड किया है। और मीडियम डिवाइस के अंदर हम लोग के पास थोड़ी जगह कम होती है, टैबलेट की जो साइज़ होती है वो लैपटॉप से थोड़ी छोटी होती है, तो उस केस में हम लोगों ने दो दो पार्ट में डिवाइड किया है। उसके बाद जो डिवाइस बचता है वो है स्मॉल डिवाइसेस। ठीक है फ्रेंड्स, तो हम मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। तो लैपटॉप के अंदर जाते हैं तो तीन तीन पार्ट में डिवाइड है। फिर से हम लोग जाते हैं टैबलेट के अंदर तो वो दो दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से अभी हमारे जो कॉलम लेआउट के जो Classes है लार्ज डिवाइस के लिए तीन पार्ट में डिवाइड हो रहा है और मीडियम डिवाइस के लिए वो दो दो पार्ट में डिवाइड हो रहा है। उसके बाद अभी सोचो कि आपके जो स्मॉल डिवाइस है उसको आपको क्या करना है। तो सिंपल है फ्रेंड, हमारे जो स्मॉल डिवाइस होंगे उसको हम लोग को कौन से पार्ट में डिवाइड करना है, तो वो हम लोग को एक एक पार्ट में डिवाइड करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं जैसे ही स्मॉल के अंदर जाता हूँ तो वो यहाँ पे आप देख सकते हो एक ही बॉक्स दिख रहा है, मतलब वो एक ही पार्ट में डिवाइड हो रहा है। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक एक पार्ट में डिवाइड हो रहा है। तो वो बाय डिफॉल्ट एक एक पार्ट में क्यों डिवाइड हो रहा है, क्योंकि अभी हमारी डिवाइस की साइज यहाँ पे देखो आप कितनी है, तो थ्री टू ज़ीरो। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अगर 576 पिक्सल के नीचे होगा तो वो बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिकली एडजस्ट करता है और उसको एक एक पार्ट में डिवाइड कर देता है। अगर आपको एस एम क्लास का जो इफेक्ट है वो देखना होगा तो आपको आपकी डिवाइस की साइज सेवन फाइव सेवन सिक्स से बढ़ानी पड़ेगी। तो ये जो स्क्रॉल है इसको आप स्क्रॉल कर सकते हो और हम लोग उसको फाइव सेवन सिक्स से थोड़ा बढ़ा देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी फाइव सेवन एट, तो फिलहाल हम लोग फाइव सेवन एट ये डिवाइस की साइज़ रखते हैं और अभी हम लोग इसके अंदर अप्लाई करेंगे हमारे Classes. तो अभी आप फिर से यहाँ पे देख सकते हो, तो यहाँ पे मतलब कुछ भी यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन अभी मैं लिखता हूँ यहाँ पे कॉल एस एम लाइक जैसे मैं लिखता हूँ यहाँ पे टू, फिर सेव करते हैं और रन करके देखते हैं। तो अभी आप देख सकते हो ये छोटा हो गया। क्यों? क्योंकि अभी हम लोगों ने उसको देना था, एक्चुअली हम लोग को उसको पूरा रखना था, मतलब हम लोग को उसको ट्वेल्व रखना था तो ही वो पूरा दिखेगा। लेकिन हम लोगों ने उसको छोटा कर दिया, मतलब हम लोगों ने उसको खाली जो आगे की दो स्पेस है वही हम लोगों ने यहाँ पे उसको दिया, इसलिए वो छोटा हो गया। अभी मैं देता हूँ उसको फोर तो वो थोड़ा बड़ा हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप सोचो तो आपका डिवाइस है स्मॉल, तो ऑफकोर्स आपके जो कंटेंट है वो आपको पूरा दिखाना है। तो आपको सिंपल है, आपको यहाँ पे लिखना है डैश ट्वेल्व। तो फ्रेंड आप जैसे ही ट्वेल्व लिखोगे तो वो पूरा फुल स्क्रीन में आ जाएगा। तो अभी आप सोचोगे कि ऑलरेडी तो स्मॉल डिवाइस के अंदर वो फुल ओके आ ही रहा है, तो हम लोग क्यों अप्लाई करें। तो फ्रेंड इस केस में दरअसल हम लोग को अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप रखोगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि हम लोग तो इसके अंदर हम लोगों ने फ़िलहाल तो एक ही कंटेंट लिखा है, लाइक जैसे दिस इज ड्यू. लेकिन अभी हम लोग फ्यूचर में तो बहुत सारे कॉम्प्लेक्स जो कंपोनेंट है वो डिज़ाइन करेंगे तो उसके अंदर छोटी छोटी चीज़ें होती है, तो उस केस में हम लोग को कंपलसरी कुछ इस तरीके से Classes हम लोग को अप्लाई करने ही करने होते हैं। तो मैं सबके अंदर आ, मैं अप्लाई कर देता हूँ एस एम ट्वेल्व। तो मतलब स्मॉल डिवाइस के अंदर मुझे फुल साइज चाहिए, तो फुल साइज मैंने दे दिया है ट्वेल्व। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड ये bootstrap के Classes कैसे काम करते हैं, तो अगर फाइव सेवेंटी मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो 576 से 768, तो एक्चुअली 68 नहीं 67, तो 576 से लेके 767 तक जो जो डिवाइस होंगे उसके अंदर क्लास कौन सा अप्लाई होगा, तो कॉल ऐसे मतलब स्मॉल वाले जो क्लासेस है वो, फिर 768 से लेके 991 तो इसके बीच में जो डिवाइस होंगे उसके अंदर ये एमडी वाले Classes अप्लाई होंगे। तो फ्रेंड ये जो bootstrap है ये काफ़ी डायनामिक है, तो इसके अंदर हम लोग की जो डिवाइस की साइज है आप यहाँ पे साइज देख सकते हो, जैसे ही साइज चेंज होती है वो Classes अप्लाई होना चालू हो जाता है। तो आप यहाँ पे ये देख सकते हो कि हम लोगों ने एक ही डिव के अंदर क्लास के अंदर यहाँ पे हम लोगों ने लार्ज भी लिख दिया, फिर मीडियम भी लिख दिया, फिर स्मॉल भी लिख दिया। तो ये काम कैसे करता है, तो सिंपल है फ्रेंड, css के अंदर हम लोग डिवाइस वाइज अलग अलग हम लोग css कर सकते हैं। तो आप इसको सिलेक्ट करो और इसके बाद आपको सिलेक्ट करना है रो, और फिर आप सिलेक्ट करो आपका जो डिव है वो सिलेक्ट करो। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो तो css के अंदर एक स्पेशली फैसिलिटी अवेलेबल है जिसको बोलते हैं मीडिया क्वेरी। तो फ्रेंड अगर आपको खुद का कस्टम क्लास बनाना होगा, हर एक हर एक डिवाइस के लिए अलग अलग डिवाइस के लिए अलग अलग क्लास बनाना होगा, तो उस केस में आपको यूज़ करना है ये मीडिया क्वेरी। इसको css के लैंग्वेज में बोलते हैं मीडिया क्वेरी। तो यहाँ पे उन लोगों ने दिया है, तो जिस डिवाइस की मिनिमम विड्थ 768 होगी तो उसके अंदर कुछ इस तरीके से css अप्लाई होगा। तो फ्रेंड जैसे ही डिवाइस की साइज चेंज होती है ये ऑटोमेटिकली ये जो कंडीशन उन लोगों ने दिया है ये कंडीशन ट्रिगर होता है और उसके अंदर के सारे classes one by one one by one execute होना चालू हो जाता है। तो इस तरीके से bootstrap का जो लेआउट Classes है जिसको हम लोग कॉलम भी हम लोग बोल सकते हैं, ग्रिड भी हम लोग बोल सकते हैं, तो इसका यूज़ करके हम लोग हमारी पूरी वेबसाइट रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं। तो ये जो लाइव वेबसाइट है वो आप देख सकते हो यहाँ पे वो अभी एक पार्ट में एक एक पार्ट में डिवाइड हो गया है, फिर यहाँ पे दो दो पार्ट में है। अगर हम लोग मोबाइल के अंदर जाएंगे तो एक एक पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। अगर हम लोग जाते हैं लैपटॉप के अंदर तो वो फुल पार्ट में, मतलब हम लोग ने जो जो सेक्शन दिया होगा तो वो तीन तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, फिर ये एक ही पार्ट में डिवाइड हो गया। तो इस तरीके से हम लोग पूरी की पूरी वेबसाइट हम लोग रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं यूजिंग bootstrap के जो जो लेआउट Classes है वो। तो फ्रेंड अभी आप देख सकते हो यहाँ पे तो पूरा जॉइंट है, यहाँ पे भी जॉइंट है। तो इस तरीके से हम लोग को इसके अंदर थोड़ा गैप रखना होगा, तो उस किस में हम लोग यूज़ कर सकते हैं तो ये गटर Classes. तो ये गटर Classes के अंदर सिंपल फ्रेंड अभी हम लोग जितने भी Classes यूज़ कर रहे हैं तो मार्जिन के लिए हम लोग एम लिखते थे, पैडिंग के लिए पी लिखते थे, फिर स्मॉल के लिए एस एम लिख रहे हैं। तो उसी तरीके से गटर के लिए हम लोग सिंपल यूज़ करेंगे जी, और इसके अंदर और एक है जी एक्स, तो एक्स मतलब लेफ्ट और राइट में स्पेस छोड़ेगा और जी वाई मतलब टॉप और बॉटम में स्पेस छोड़ेगा। अगर आपको चारों साइड स्पेस चाहिए तो आपको सिंपल लिखना है खाली जी। तो हम लोग अभी यहाँ पे अप्लाई करके देखते हैं तो आपको तुरंत यहाँ पे इफेक्ट पता चलेगा। तो आपको अप्लाई कहाँ पे करना है याद रखना, आपको अप्लाई करना है रो के ऊपर। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि आपको जो ग्रिड के Classes है, कॉलम वाले Classes है, उसको आपको रो के अंदर लिखना है, तो आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम नहीं होगी। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ जी हाइपन थ्री, तो वो सभी के आजू बाजू वो स्पेस छोड़ देगा। तो कितना छोड़ेगा, तो थ्री। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आप डिफरेंस देख सकते हो, तो उसने हर एक जगह पे स्पेस छोड़ दिया है थ्री। लेकिन मैं अभी यहाँ पे लिखता हूँ जी एक्स, तो वो क्या करेगा, खाली लेफ्ट और राइट में ही खाली स्पेस छोड़ेगा और जो टॉप है और बॉटम छोड़ देगा। तो यहाँ पे मैं उसको फाइव कर देता हूँ, तो उसकी जो वैल्यू है हम लोग जनरली जा सकते हैं एक से लेके फाइव तक। तो आप यहाँ पे देख सकते हो वो लोग ने यहाँ पे फाइव तक वैल्यू दिया है। और उसी तरीके से हम लोग अभी जैसे हम लोगों ने एक्स किया था उसी तरीके से हम लोग वाई भी देख सकते हैं, वाई भी यूज़ कर सकते हैं। मतलब टॉप और बॉटम में उसने यहाँ पे स्पेस देना चालू कर दिया तो वो लेफ्ट और राइट इग्नोर कर देगा। लेकिन हम लोग को जनरली क्या चाहिए होता है, तो पूरा का पूरा जो हमारा जो सेक्शन है वो एकदम एक समान दिखे और यूनिफॉर्मिटी हम लोग को मैनेज करना है। मतलब यहाँ से भी इसमें सेम स्पेस, वहाँ से भी सेम स्पेस, सब जगह सेम स्पेस होनी चाहिए। तो उसी लिए हम लोग यहाँ पे सिंपली यूज़ कर सकते हैं जी, और उसके बाद यहाँ पे साइज़ दे दो। तो फिलहाल जो फाइव साइज है वो ज़्यादा हो जाएगा, तो हम लोग रखते हैं थ्री। तो फ्रेंड ये क्या करता है, तो रो के अंदर जितनी भी यहाँ पे Classes है, मतलब जो ग्रिड Classes है उसके अंदर वो यहाँ पे स्पेस रख देगा। तो उससे क्या हो जाएगा कि हम लोग को हर एक डिव के लिए अलग-अलग हम लोग को अलग से मार्जिन या फिर पैडिंग हम लोग को नहीं देना पड़ेगा। अगर हम लोग यहाँ पे समझ लो कि मैं यहाँ पे जो गटर Classes है वो निकाल देता हूँ, उसके बाद हम लोग यहाँ पे जो पैडिंग जो Classes है वो हम लोग यूज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने यहाँ पे थ्री लिख दिया, उसके बाद फिर आपको हर जगह पे यहाँ पे पैडिंग थ्री, पैडिंग थ्री आपको हर जगह पे लिखना पड़ेगा। उसके बाद ही वो क्या होगा, तो सभी के सभी डिव डिवाइड होंगे। लेकिन हम लोग को ऐसे बार-बार ना लिखना पड़े, उसके लिए bootstrap जो फ्रेमवर्क है, मैंने जैसे बोला कि फ्रेमवर्क के अंदर हम लोग को एक लाइन का भी कोड नहीं करना है, हम लोग को जो Classes है वो Classes हम लोग को डायरेक्टली यूज़ करना है। तो इस तरीके से जो गटर Classes है वो हम लोग एक ही जगह लिखेंगे और हमारे सारे सेक्शन के अंदर हम लोग को इफेक्ट देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। अभी आपको क्या करना है फ्रेंड, अगर आपको जो हम लोग कॉलम डिवाइड कर रहे हैं उसका आइडिया अगर नहीं आया होगा तो फिर से आपको एपिसोड रिपीट देखना है। उसके बाद आप bootstrap का जो डॉक्यूमेंट है वो ओपन करो, ग्रिड सेक्शन ओपन करो और इसके अंदर यहाँ पे अनलिमिटेड उन लोगों ने एग्जांपल दिया है, तो मैंने आपको काफ़ी इजीली यहाँ पे एक्सप्लेन किया। आप सिंपल है, यहाँ पे जितने भी आपको डिवाइस है वो मैनेज करने हैं, उसके यहाँ पे आप यहाँ पे Classes लिस्टिंग कर दो। हम लोग को लार्ज के लिए तीन सेक्शन चाहिए तो यहाँ पे फोर लिखो, अगर दो सेक्शन चाहिए तो छः लिखो। अगर पूरा पूरा का पूरा स्पेस आपको ऑक्यूपाई कर लेना है तो स्मॉल डिवाइस के लिए यहाँ पे ट्वेल्व लिख दो। तो सिंपल है, हम लोग इस तरीके से जो Classes है वो काफ़ी इजीली समझ के और हमारी जो वेबसाइट है उसको हम लोग फुल रिस्पॉन्सिव बना सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आपको क्या करना है तो आपको ये सारे Classes की प्रैक्टिस ज़रूर ज़रूर करना है, क्योंकि हम लोग इसको यूज़ करने वाले हैं हमारी जब हम लोग वेबसाइट डिज़ाइन करेंगे उसके अंदर। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए आपको प्रैक्टिस ज़रूर ज़रूर करना है। खाली आप वीडियो देखोगे तो आपको कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा, आपको हर एक वीडियो देखने के बाद प्रैक्टिस ज़रूर ज़रूर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.